हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई यूट्यूब चानल आज हम लोग टाइट प्लाजो कटिंग करेंगे सबसे पहले नीचे वला एरिया प्लेन कर लीजिए यह डबल फॉल्डड है अब यहां से हम टू एंड हाफ इंची रखेंगे यह मेरा जो बॉट्टम होगा प्लाजो का उसकी चुड़ा ही है आप वन इंच, वन एंड हाफ इंच, फॉर इंचिस कुछ भी रख सकते हो फिर इसको हम स्ट्रेट करेंगे याद रखना इस डबल फॉल्डड प्लोथ अब यहां से हम लोग लेंगे अपनी लेंथ प्लाजो की जैसे इस प्लाजो की लेंथ होगी 36 इंच बट क्योंकि बेल्ट लगेगी तो हाफ इंच लेस इस थर्टी फाइव एंड हाफ इंच इंच तो हम हर जगा थर्टी फाइव एंड हाफ इंच इस मार्क कर लेंगे अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज कर लिए यह लाइन जब स्ट्रेट हो जाएगी अब हम यहां से अपना क्रोच एरिया जिसको आसन कहते हैं वो रखेंगे बट वो कैसे रखते हैं सबसे पहले हम देखेंगे पहले हम हाफ तो वहां से छोड़ेंगे हाफ इसलिए छोड़ते हैं ताकि वो कटिंग किया जा सके तो अगर हमारी हिप का साइज 40 है तो इसको फोर से डिवाइड करेंगे विच इस 10 तो हम 10 इंच पे एक मार्क लगाएंगे और और 1.5 इंच की लोजिंग देंगे क्योंकि यह टाइट प्लाजो है तो फ्रंट में जादा नहीं दे रहा है तो आसन जो है वो हम 11 रख सकते हैं 11.5 रख सकते हैं जितना बड़ा छोटा रखना है उसके अकॉर्डिंग अब मेजर कर लेंगी उपर से भी अब फिर यह मार्क्स को यूनाइट कर देंगे अब यहां से हम 2 इंची रख सकते हैं 2.5 इंची रख सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन क्या पतले हो मोटे हो और यहां से हम अपने हासन की घुलाई देंगे तो यह हमारा क्रोच एरिया इस रेडी दुबारा से अब हम इसका हाफ कर रहे हैं जो वो हाफ हमने मेजर लियाद था वहां से जहां तक आसन की घुलाई है हमने हाफ कर लेना है पिर जितना उपर आया जैसे 7.5 इंची उतना ही हमने नीचे एक मार्क लगाना है और यहां से हम रखेंगे अपने बॉटम की चुड़ाई अगर आप खुला रख रहे हूं जैसे कि 12 इंची या 13 इंची तो 6.5 6.5 करोगे पैट मैं टाइट बना रही हूं तो जो फ्रंट पार्ट होगा वो 7 इंची होगा तो यह 3.5 और यहां पे 7 पे हमने लगा दिया गुलाई आपने देनी है स्केल भी मिलता है उससे भी आप कर सकते हो ऐसे ही दूसरी साइट से हमें स्ट्रेट मार्किंग करने है और बिसले डाइगनल होगी यह तो यह ड्राफ्ट बन गया हमारे फ्रेंट पार्ट का जो यह सेंटर वाला पॉइंट है मेजर कर लो जैसे यह नियर टू सेवन इंचीज आ रहा है ठीक है अब हमने ऊपर भी उतना ही लेना है नियर टू सेवन इंचीज यहां पे हम लोग डाइट्स डालेंगे जो कि फॉर इंचीज लंबी होगा इस वे से हम इस साइड पर मार्क करेंगे सिमिलर वे से हमने इसकी दूसरे साइड पर भी मार्क करना है जो दो पॉशन जोंगे फरंट के अब बैक साइड कटिंग करेंगे तो जो यह आपने जो कट किया है इसको डबल फॉल्डिट पर ही रखना है पहले भी हमने डबल फॉल्डिट में ही कट किया था अब इसको डबल फॉल्डिट पर रखकर जो सारी की सारी मेजरमेंट्स है वो एक साइड से चेंज होगी क्योंकि इसमें इलास्टिक लगेगा वन अड़ हाफ इंच का तो इसको डबल फॉल्ड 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 इंच तो एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे उधर से एक इंच हम कम रखेंगे ताकि जो हमारा बैक साइड है वो थोड़ी सी लंबी हो फ्रेंट साइड से जो आसन वाला एरिया है वो आपने फॉर इंचिस रखना है जो दूसरा एरिया है वो आपने एक इंच कम रखना है पिर अब हम एक डाइगनल लाइन लगाएंगे जो कि थोड़ी सी डाइगनल होगी इसके बाद जो क्रोच वाला साइड होगा वहां से हमने सारी मेजरमेंट्स वान एंड फिन्च या फिर टू इंच ये टू एंड हाफ इंच इंक्रीस करनी है वो टिपेंड करेगा अगर आप तले हो तो वन एनगाफ इंच थोड़े से हल्दी हो तो टू इंच ज्यादा हल वाले मार्क से हम स्ट्रेट मार्क करेंगे क्यूंकि यहां पर जो बैक वाला एरिया है उसका क्रोच बनेगा जैसे वहां पर हमने आसन की गुलाई दी थी तो सिमिलर वे से हमें यहां पर भी आसन की गुलाई देने है अब जो बाकी की मेजरमेंट से हैं वो टू इंच यहां वान अदाफ इंच आप बढ़ा कर लेंगे एक साइड से इंक्रीव करनी है दूसरी साइड आस इटीज कट करनी है अब यह क्रोच वाले मांक से हम नीचे जॉइन कर लेंगे अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगर कोई डाउट हुआ तो प्लीज आस्क में इन कमेंट और बाकी सारा हमने आस सच कटिंग कर लेना तो यह हमारी नेरो पैंट प्लांसों की कटिंग हुए इस तरह से यह दिखाई देगा थेंग आई